से कोई जानलेवा साइड इफ़ेक्ट्स तो नहीं हो जाते कि लंबे समय में किडनी ख़राब हो जाएगी? ये बड़ा कॉमन सवाल है जो लोग पूछते हैं। तो दवाई की वजह से उनको नशा हो तो जब वो उठें, क्या मैं इतना कमज़ोर हूँ कि मुझे दवाई लेने की ज़रूरत है? खासकर मुझे बहुत गुस्सा आता है उन मोटिवेशनल स्पीकर्स पे जो ये बोलते हैं कि सब कुछ आपके दिमाग में है। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि एंटी डिप्रेसेंट जो दवाइयाँ होती हैं, जो डिप्रेशन के मरीज़ को भी दी जाती हैं, और एक्चुअली एंटी डिप्रेसेंट इनका नाम ही गलत है because इनका S S R I, T C S या अदर कैटेगरीज में आएगा, क्योंकि ये डिप्रेशन के अलावा जो है बाकी और सारी काफ़ी परेशानियों में, मानसिक परेशानियों में इनसे मदद मिलती है, चाहे वो ओ सी डी हो, चाहे फोबिया हो, घबराहट हो, एडजस्टमेंट डिसऑर्डर हो एंड सो ऑन। तो अगर हम डिप्रेशन की ही बात करें तो डिप्रेशन की कैटेगरीज ले लें, माइल्ड, मॉडरेट, सिवियर या first degree, second degree, third degree. First degree में तो ये बोला जाता है कि माइल्ड डिप्रेशन है तो आप अपने लाइफस्टाइल को चेंज कर लीजिए, आप अगर वॉक नहीं करते हैं तो वॉक कर लीजिए, क्योंकि मैंने देखा है कुछ पेशेंट्स में रियली कि विंटर्स में जब वो अपनी वॉक बंद कर देते हैं, और विंटर्स में वैसे भी डिप्रेशन थोड़ा ज़्यादा कॉमन होता है, तो उनका मन उदास हो जाता है, और वॉक स्टार्ट कर देते हैं तो उनका मन खुश हो जाता है। या कई लोग काउंसलिंग जो है या साइकोथेरेपिस्ट या psychologist के पास जाना जाना प्रेफर करते हैं, और वो बिल्कुल जा सकते हैं, और वो एक अच्छा और इफेक्टिव मेथड है जिससे आपको हेल्प मिल सकती है। बट अगर सेकेंड डिग्री का डिप्रेशन हो जाता है तो उसमें बुक्स ये कहती हैं कि काउंसलिंग भी हो, मेडिसिन भी हो तो ज़्यादा अच्छा है। जब सिवियरिटी ऑफ डिप्रेशन ज़्यादा बढ़ जाती है, बिल्कुल नींद नहीं आ रही है, भूख नहीं लग रही है, समझने के बाद भी मन उदास हो रहा है। अब काउंसलिंग का मतलब क्या है? Giving advice. अब उस एडवाइस पे आप काम भी तो कर पाएँ, अगर दिए हुए एडवाइस पे आप काम ही नहीं कर पाएंगे तो तो मुश्किल होगी, फिर दवाई की ज़रूरत पड़ेगी, तो दवाई तब देने की ज़रूरत पड़ जाएगी। उसके अलावा जब सिवियर डिप्रेशन हो जाएगा, जैसे डिप्रेशन विद साइकोटिक सिम्टम किसी को हो गया तो, तो पक्का ही दवाई देनी पड़ेगी। उस टाइम तो काउंसलिंग हो ही नहीं पाएगी जब पेशेंट्स के मन में कोई डिल्यूजन्स या Hallucination स्टार्ट हो जाती हैं डिप्रेशन के साथ साथ। Psychotic Depression के लिए एक अलग से वीडियो बना के हम डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, तो आप देख सकते हैं कि Psychotic Depression क्या होता है। तो सबसे पहले तो ये क्लियर होगा कि दवाई लेने की ज़रूरत तो है, और उसके अलावा काउंसलिंग का भी अपना अच्छा रोल है और कॉम्बिनेशन का भी इस्तेमाल कई बार कर सकते हैं। उसके बाद हम काउंसलिंग और दवाई में थोड़ा सा और कंपैरिजन कर लेते हैं। कंपैरिजन क्या है कि काउंसलिंग जो है हफ्ते में दो या तीन बार होगी और कुछ महीनों के लिए तो चलेगी, तो वो थोड़ी कॉस्टली हो जाती है क्योंकि पर सेशन उतना ही खर्चा आएगा। मेडिसिन का ये बेनिफिट होता है कि वो हफ्ते में एक बार दी, आपने बुलाया, फिर दो हफ्ते बाद बुलाया, महीने बाद बुलाया, फिर दो महीने बाद, उसके बाद तो तीन छः महीने बाद आना पड़ता है, क्योंकि दवा का कोर्स जो है वो लगभग छः महीने से साल भर का तो चलेगा ही, कभी कभार दो से पाँच साल भी चल सकता है, और कुछ मरीज़ होते हैं जिनको ज़िंदगी भर भी चलाना पड़ सकता है। इसको बोलने से मैं हिचकिचाऊँगा नहीं, ताकि आज मैं कुछ और बोलूँ, कल को मुझे कुछ और कहना पड़े।
तो जब काउंसलिंग की बात आती है तो सभी लोगों की अफोर्डेबिलिटी में दिक्कत हो सकती है कि हर सेशन को मैनेज करना, वो अफोर्डेबिलिटी सिर्फ टाइम मनी की नहीं है, टाइम की भी है। ऐसी कोई बात नहीं है, हमारे अपने क्लिनिक पे दो psychologist हैं और काफ़ी लोग मुझे नहीं दिखाना चाहते, काउंसलिंग ही कराना चाहते हैं। मैं ऑनेस्टली आपको दोनों चीज़ें के प्रोज एंड कॉन्स बता रहा हूँ। काउंसलिंग का फ़ायदा क्या है कि अब उसके एज सच कोई एसिडिटी जैसे साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होंगे, जैसे हमने एक ऑलरेडी वीडियो बनाया है एंटी डिप्रेसेंट के साइड इफ़ेक्ट्स क्या होते हैं कि सेक्सुअल साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं जो आराम से कंट्रोल हो सकते हैं, पेट की थोड़ी परेशानी हो सकती है, नींद कम या ज़्यादा हो सकती है, भूख कम या ज़्यादा हो सकती है, तो इस तरह के साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं जो काउंसलिंग से तो नहीं होंगे, तो वो बेनिफिट है। और जो लोग समझना चाहते हैं, गहराई से समझना चाहते हैं, ज़्यादा बातें करना चाहते हैं, उनके लिए तो काउंसलिंग ही ज़्यादा बेटर ऑप्शन है रादर देन मेडिसिन। बट हाँ, डिप्रेशन फर्स्ट या सेकेंड डिग्री का होना चाहिए, थर्ड डिग्री है तो तो medicine is number one option. और कुछ केसेस में तो दूसरे ऑप्शंस के लिए भी जाना पड़ सकता है, जैसे कि इलेक्ट्रिक शॉक थेरेपी, खासकर अगर सुसाइड की बात करते हैं तो। उसके अलावा ये है कि इनसे कोई जानलेवा साइड इफ़ेक्ट्स तो नहीं हो जाते कि लंबे समय में किडनी ख़राब हो जाएगी। ये बड़ा कॉमन सवाल है जो लोग पूछते हैं। एक्चुअली कौन सी ऐसी दवाई है जिससे किडनी ख़राब होती है जिससे लोग रियलाइज़ भी नहीं करते। कई लोगों को माइग्रेन रहता है और उनको हेडेक होती है। हेडेक की वजह से वो पेन किलर खुद ही खा लेते हैं, क्योंकि केमिस्ट की दवा दुकान पे आप जाएंगे और आप बुखार की दवाई लें या सर दर्द की, तो आपको कोई केमिस्ट मना भी नहीं करेगा और कोई प्रॉब्लम भी नहीं है। जबकि आप कोई नींद की गोली लेना चाहें अपनी मर्ज़ी से, प्रिस्क्रिप्शन आपके पास अगर पुरानी डेट का भी है तो केमिस्ट मना कर देता है, या ऑनलाइन प्रिस्क्रिप्शन पे आपको कोई भी एंटी डिप्रेसेंट नहीं देगा। अगर आप पेन किलर को लगातार दो साल के लिए खाते हैं तब आपकी किडनी ख़राब होती है। हमारी दवाइयों से किडनी विडनी कोई ख़राब नहीं होती, ना ब्रेन काम करना बंद करता है। तो काफ़ी सारे लोगों को ये मिथ्स हैं कि किडनी ख़राब हो जाती है, सबसे पॉपुलर है, मतलब सबसे पॉपुलरली जो मैंने क्लिनिक में सुना है वो किडनी को लेकर ही है। और कई लोगों जिनको माइग्रेन का भी, क्योंकि मैं इलाज करता हूँ, कई लोग जो माइग्रेन का इलाज कराते हैं वो कई सालों से लगातार पेन किलर खा रहे होते हैं, और एक दो की तो मैंने किडनी सच में भी ख़राब देखी बाद में उसकी वजह से। तो कुछ दवाइयाँ हैं जिनके स्पेसिफिक साइड इफ़ेक्ट्स हैं, अब एक वीडियो में सब तो कवर नहीं हो सकती इंडिविजुअली, बट मोटे तौर पे आप ये विश्वास कर सकते हैं कि इनके सिंपल माइल्ड साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं जो एक दो हफ्तों में सेटल हो जाते हैं। कभी कभार रेयरली तो हर दवाई में कोई सिवियर साइड इफ़ेक्ट होता है, तो वो इन दवाइयों से भी हो सकता है। खासकर ओल्ड एज में मैंने देखा एक साइड इफ़ेक्ट, उसमें क्या होता है कि सॉल्ट की कमी हो जाती है, हाइपोनेट्रीमिया हो जाता है कई बार एस एस आर आई से खासकर, तो उसमें ओल्ड एज में थोड़ा ध्यान रखना पड़ता है। या फिर जैसे मिर्टाज़ापीन है उससे सुस्ती आती है तो भी ओल्ड एज में ध्यान रखना पड़ता है। या टी सी एस देते हैं, एमिट्रिप्टिलिन वगैरह, कि ऐसा ना हो कि अंकल रात को उठें बाथरूम करने के लिए तो दवाई की वजह से उनको नशा हो, तो जब वो उठें तो वो नशे में हो। फिर कई बार क्या होता है टी सी एस खासकर वैसे देते नहीं ओल्ड एज में, बट अगर बाई चांस देने की ज़रूरत पड़ती है तो बताना पड़ता है।
कि अगर वो उठे तो उनको चक्कर ना आ जाए, ब्लड प्रेशर अचानक कम हो जाता है, जिसको ऑर्थोस्टेटिक हाइपोटेंशन कहते हैं, तो आराम से उठना है। उसके बाद जब वो बाथरूम करने के लिए गए, क्योंकि रात को ओल्ड एज में कई बार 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 यूरिन आता है, प्रोस्टेट की प्रॉब्लम होती है, तो वो जब बाथरूम करने के लिए गए तो बाथरूम आने में थोड़ा टाइम लगता है, ये भी एक साइड इफ़ेक्ट होता है कई बार दवाई का। तो इस सारे प्रोसेस की वजह से ऐसा ना हो कि अंकल जी गिर जाएं और उनकी कूल्हे की हड्डी टूट जाए या हाथ हाथ नीचे रखते हुए हाथ की हड्डी टूट जाए या स्पाइन की। तो ये चीज़ों का तो ध्यान रखना ही पड़ता है और बताना भी पड़ता है। तो बट ये सारी चीज़ें मैनेजेबल हैं, और दवाई ना लेके परेशान रहना ये तो पाप है, अपने आप को सज़ा देने के बराबर है। अब एक और आखिरी सवाल आता है कि क्या मैं इतना कमज़ोर हूँ कि मुझे दवाई लेने की ज़रूरत है? तो एक बात बताइए, क्या आप इतने कमज़ोर हैं कि आपको चश्मा लगाने की ज़रूरत है? भगवान ने आपको आंखें दी हैं, आप इज्जत ही नहीं कर रहे भगवान की और चश्मा लगा रहे हैं, ये तो गलत बात है। उसी तरह अगर भगवान ने आपको डायबिटीज़ या शुगर दे दी, ब्लड प्रेशर दे दिया, मिर्गी के दौरे दे दिए, तब आप दवा खा रहे हैं। आप नहीं चाहते कि भगवान ने जब आपको शरीर दिया है तो आपको जो परेशानियां दी हैं उसको भी झेलें। आप जूते क्यों पहनते हैं, चप्पल में नंगे पैर चलें? तो एक डिप्रेशन का मरीज़ जो परेशान है उसको इलाज करने से क्यों रोकते हैं लोग घर वाले? कि बार सॉरी मैं थोड़ा इरिटेट हो गया, मतलब मैं चाहता हूँ कि ठीक है सब जगह दवा देने की ज़रूरत नहीं है, मैं ये मानता हूँ दवा हंड्रेड परसेंट इलाज है, ये भी मैं मानता हूँ कि नाइन्टी एटी परसेंट में बेनिफिट होगा, टेन परसेंट में नहीं होगा। और जो काउंसलिंग कराना चाहते हैं, अफोर्ड कर सकते हैं, वो कराएं, बट जिनको दवा से फ़ायदा हो सकता है वो क्यों ना लें उसे, बिल्कुल लेना चाहिए। तो ये इंपॉर्टेंट है। किसी को कोलेस्ट्रॉल है तो उसे कोलेस्ट्रॉल की दवा लेनी चाहिए, उसी तरह अगर किसी को डिप्रेशन है तो उसको डिप्रेशन की दवा लेनी ही चाहिए, Psychosis है तो Psychosis की लेनी चाहिए, एंग्जाइटी है तो एंग्जाइटी की लेनी चाहिए। क्यों? क्योंकि सबका हक है कि वो अपनी ज़िंदगी को फुल पोटेंशियल पे जिए। तो हम क्यों हैंड ब्रेक लगा के रखें अपनी गाड़ी में रेस देते हुए, ताकि रेस भी दे रहे हैं और गाड़ी चल भी नहीं रही है और इंजन पे प्रेशर भी ज़्यादा पड़ रहा है और रिज़ल्ट भी कुछ नहीं आ रहा। तो बेटर है कि उस हैंड ब्रेक को छोड़ दें, अपनी ज़िंदगी को फुल एंजॉय करें। और जब लगता है कि ये दवा बंद करनी होगी छः महीने साल के बाद, तो वो आपके डॉक्टर बता ही देंगे और वो बंद करके देखनी भी चाहिए। अगर दोबारा डिप्रेशन होगा तो दोबारा भी लेनी पड़ेगी, क्योंकि लोग ये पूछते हैं जड़ से ख़त्म हो जाता है। खासकर मुझे बहुत गुस्सा आता है उन मोटिवेशनल स्पीकर्स पे जो ये बोलते हैं कि सब कुछ आपके दिमाग में है। भगवान ना करे उनको डिप्रेशन हो तब पर उनको पता लगेगा कि डिप्रेशन क्या होता है। आपने पेशेंट का दर्द नहीं देखा, मैंने क्लिनिक पे देखा लोगों को रोते हुए, परेशान होते हुए, उन्हीं लोगों को दो तीन महीने में नॉर्मल ज़िंदगी जीते हुए, थैंक्स करते हुए। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, हर चीज़ की अपनी एक जगह है। जब वो बात करते हैं ना स्पीकर, वो बात कर रहे होते हैं हल्के फुल्के उदासी की, कि आपका सुबह मन उदास हुआ, शाम को दोस्तों ने बोला चलो प्रोग्राम बन गया तो मन सेट हो गया। डिप्रेशन जो है वो एक सीरियस बीमारी है जिसमें सुसाइड तक का खतरा है, तो इसको हल्के में नहीं लेना चाहिए, इसका इलाज कराना चाहिए। जैसा आपका मन करे वैसा इलाज कीजिए, बट इलाज ज़रूर कराइए और इलाज अवेलेबल है। तो यही जानकारी इस वीडियो में आपको मैं देना चाहता था। धन्यवाद।